हेलो दोस्तों आज हम लोग एक बहतरी मजबूत सा पोछा बनाने वाले हैं तो इसके लिए हमें इस तरीके से पट्टियां तयार कर लेनी है और फिर उने इस तरह से कीच कीच करके थुड़ा बड़ा कर लेंगे तो थुड़ा मजबूत बनेगा हमारा पोछा इसकी लंबाई मैंने 33 इंच रखा हुए इसी तरीके से मैंने ये तीन रंग की पट्टिया ले ले लिए हैं अब हम एक वार पट्टी लेंगे ये थोड़ी चोड़ी है इसको इस तरीके से रोल करके ऐसा रखेंगे और इन सारे पट्टियों में जैसे मैं नॉट लगा रहा ह है कि खुलता नहीं है मजबूत ही रहता है कि इस तरीके से अच्छे से बान देंगे ताकि ये खुले ला है चलिए फटा फट्ट जितनी बट्टी अमने काटी इस सेद्ट को इसमें नॉट लगा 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 तो अब हमारी सारी के सारी पट्टियां लग चुकी है अब हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना अगय का प्रॉसेस एक डड़ा लेना है और इसमें पट्टिया बनाई है उसको इस तरीके से बान लेना है और यहां पर आप एक केल से उसको फिक्स कर सकते हैं फिर एक के उपर एक ऐसे रोल करते हुए गुमाते हुए पूरी पट्टि को इसमें रोण करनें बांग देगे तरह लास्क में रिकांटी देंगे और इसको अच्छे से फिक्स करेंगे और बैक साट भी इसको अच्छे से बांड करनेंगे ताकि हाथ में गड़े ना यह हमारा पुछा अर्मोस्ट रेडी होगी है इसको बराबर करके यह प्रट्ट करेंगे जाए ख्रट्ट रेडी है अंक तरहां थापने में थास्टे आ प्रट्ट रेडी है मैं की कि अच्छेग आई प्रट्ट्ट रेरा अमें आटड्ट चाहंँए थान्या को बांड़े द्टे से वाज वाट्से दून लाजान कर देदे इसको आड़े झाल